का तो ये रहा है कि यार पाकिस्तान को अलग ही नहीं होना चाहिए।
नहीं होना चाहिए। तो मैं भी यही मानती हूँ कि तकसीम हिंद होना ही नहीं चाहिए था।
ये बहुत बड़ी गड़बड़ हो गई।
हाँ।
भारत ने इग्नोर पाकिस्तान की कंटिन्यूस पॉलिसी रखी और वो एक करेक्ट पॉलिसी है।
पाकिस्तान की जो नई हुकूमत है उसके पास बड़ा चांस है,
आम पाकिस्तानियों को बाकायदा ये सिखाया गया है कि पाकिस्तान भारत का दुश्मन है।
सत्तर सालों में इंडिया कहाँ पे चला गया और पाकिस्तान कहाँ पे अभी 1947 में ही है।
तगड़ा होना पड़ेगा और वो फैसले करने पड़ेंगे जो रैशनल हैं, प्रैग्मेटिक हैं और फॉरवर्ड लुकिंग हैं, जिनका जो जिनकी जो जिनके नताइज मुल्क के लिए, कौम के लिए और अवाम के लिए अच्छे हों।
पाकिस्तान में स्कॉलर से लेके पॉलिटिशियन से लेके आम पब्लिक से लेके सेलिब्रिटीज से लेके हर आदमी के अंदर भारत की एक नफ़रत है। और जो भारत में बैठा हुआ आदमी ये कह रहा है ना कि पाकिस्तान हमारा दोस्त है, हमारा दुश्मन नहीं है, फलान ढुमकान, वो एक्चुअली भारत का खुद दुश्मन है।
अब ये हम रोज़ बात करते हैं कि कितनी ज़्यादा रेलिवेंस बढ़ चुकी हुई है in terms of western world के आगे भारत की। एक तो वो समझते हैं कि बड़ी मार्केट है, दूसरा वो समझते हैं कि हमें चाइना को काउंटर करने में मदद करेंगे, तीसरा वो समझते हैं कि हम इनके साथ ट्रेड करेंगे, इनकी पोटेंशियल है, अमेरिका के साथ एक सौ नब्बे अरब डॉलर की ट्रेड है।
आज़ाद आज़ाद करते करते आपस में इतने ज़्यादा क्लैशेस हो गए हैं भैया इंडिया और पाकिस्तान के कि आपस में हम लोग तजारत नहीं कर सकते, कुछ भी इंडिया के साथ नहीं कर सकते। इंडिया डिफरेंट ममालिक के साथ तजारत कर रहा है, पाकिस्तान के साथ क्यों नहीं, हालांकि साथ ही है।
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों, पाकिस्तान की ख़राब हालत देखकर आपको क्या लगता है, क्या भारत और पाकिस्तान के बीच में सुलह हो जानी चाहिए? क्योंकि आजकल ना पाकिस्तान की जो पब्लिक है वो इसी प्रकार की बातें कर रही है और वहाँ के जो नेता है ना वो भी इसी प्रकार के बयान दे रहे हैं, जिससे हमको ये लगता है कि अब जो है ना पाकिस्तान रिश्ते सुधारना चाहता है। एक तरीके से वो चाहते हैं कि भारत के साथ रिश्ते अच्छे हो जाए तो पाकिस्तान में भी महंगाई कम हो जाए। तो वीडियो काफ़ी मज़ेदार होगी, पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
पाकिस्तान के बजट से ज़्यादा इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र MODI जम्मू कश्मीर में इन्वेस्ट कर रहे हैं, वहाँ का बजट एलोकेट कर रहे हैं।
मे, मेरा एक स्टूडेंट है, वो कहता है कि सर काश अंग्रेज ही रहता तो अच्छा था। ये क्यों कह रहा है?
हाँ।
वो इसलिए कह रहा है अप्रोक्सीमेटली वो ईमानदारी से मुल्क को आगे तो बढ़ाता, ठीक है।
हम्म।
वो कहते हैं यार अंग्रेज ही रहते, कुछ लोगों का तो ये रहा है कि यार पाकिस्तान को अलग ही नहीं होना चाहिए।
नहीं होना चाहिए। तो मैं भी यही मानती हूँ कि तकसीम हिंद होना ही नहीं चाहिए था।
ये बहुत बड़ी गड़बड़ हो गई, नहीं होना चाहिए था।
हाँ।
क्या होता मुझे बताइए कि कश्मीर में जानवर ज़िबा करने की इजाज़त नहीं है, ठीक है, ईद प्रॉपर तरीके से मनाने की इजाज़त नहीं, लेकिन अप्रोक्सीमेटली जितना हमारे यहाँ जुल्म है लोगों के हकूक जब्त किए हैं, वो तो एक इलाका है ना, या पूरा मुल्क जो है वो तो एक इलाका है कश्मीर।
हाँ, मुल्क है
अब मुझे बताइए सना, पूरे मुल्क के अंदर लोगों के हकूक नहीं मिल रहे हैं।
सर। मेरे ना इंडियन मुस्लिम बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, मैं उनसे इन टच हूँ, यकीन करें वो मुझे बताते हैं, दिखाते हैं कि वो वहाँ पर कितनी अच्छी और खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे हैं।
ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। आप देखिए बांग्लादेश चले हैं, हमसे आगे निकल गया। आप श्रीलंका चले हैं, हमसे ज़्यादा बेहतर हो गया। उसकी वजह ये है कि हम अपनी ज़ात पर तो अपनी ज़ात के लिए तो सोच रहे हैं, अपने मुल्क के लिए नहीं सोच रहे हैं। लेकिन नरेंद्र मोदी की तालीम मेरा ख्याल कि हम इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन उसके साथ जो लोग जुड़े हैं वो बहुत तालीमी याफ्ता है, उनके पास तजर्बा बहुत है, जिसकी वजह से उनका जो भी इम्प्लीमेंटेशन है ना किसके ऊपर, अपनी गवर्नमेंट के ऊपर, वो बहुत अच्छा है। उनका मुल्क दिन ब दिन तरक्की करता चला जा रहा है और ये बिल्कुल दुरुस्त है। अब वहाँ पर स्पीड ट्रेन चलना शुरू हो गई है, वहाँ इलेक्ट्रिसिटी का मसला हल होना शुरू हो गया है। तो आप कह रही हैं जो ढाई लाख लोग वहाँ पर जो औरतें निकली हैं, उनका कहना ये है कि शुक्र है,
शुक्र है अल्लाह का कि नरेंद्र मोदी जैसे पीएम हमें मिले।
तो जरूरी जरूरी नहीं।
और मैं आपको मज़े की बात बताऊं, मैं इस इसलिए यकीन के साथ कह रही हूँ कि वो मुसलमान है, कश्मीरी ख़वातीन है, क्योंकि वो दुपट्टे में है, हिजाब में है, उनके नाम मेंशन किए गए हैं।
आप देखिए, आप कैसे कह सकते हैं कि मैं मुसलमान हूँ, मैं क्रिश्चियन हूँ? मैंने अली कह दिया, ज़रूरी नहीं कि मैं अली हूँ, हो सकता है मैं जोसेफ हूँ, ठीक है।
सही,
आप ज़रा अंदरून सिंध या पंजाब में जिन हिंदुओं को देखेंगे वो हो सकता है आपसे ज़्यादा खूबसूरत हो, और देखने में हिंदू है, लेकिन हम वहाँ हिंदू देखते हैं काले पीले, ठीक है। तो अगर मूवीज़ के अंदर आप देखें तो एक हिंदू जब मुसलमान का लिबादा ओढ़ता है तो वो वैसे ही परफॉर्म करता है जैसे कि मुसलमान करता है। It does not make any sense कि अगर एक कह अल्लाह का शुक्र है तो बहुत सारे हिंदू ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि अल्लाह का शुक्र है नरेंद्र मोदी जैसा हमें एक लीडर मिला और आज हम उसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस हासिल करें, इवन कि हम हमारे प्रोलिफरेशन में बहुत डेवलपमेंट आई। अब वो इसलिए कह रहे हैं कि बेसिकली वो हमारे जो पड़ोस मुल्क है, यानी हम लोग हमारी डेवलपमेंट को देख रहे हैं। हमारी डेवलपमेंट को क्या देख रहे हैं? हम वहीं खड़े हैं जहां हम पिछले पचहत्तर सालों में थे, ठीक है। हमने कोई प्रोग्रेस नहीं की है। दावेदारी बहुत सारी है, हर गवर्नमेंट आती है वो दावे करते हैं कि हम तरक्की कर गए, लेकिन हम तरक्की पर नहीं है। इसको आप भी बहुत अच्छे तरीके से जानती हैं और हर खास व आम आदमी बहुत अच्छे चाहिए था। वो बेसिकली हमें जो जॉइंटिस करते हैं, हमें जलाते हैं कि देखो तुम्हारा जो जो गवर्नमेंटल प्रोग्राम है वो कितना पीछे है। और एक पढ़ा लिखा बिलावल भुट्टो पढ़ा लिखा आदमी है, ठीक है जी, मरियम नवाज पढ़ी लिखी है, इमरान खान, लेकिन स्टिल आप आज भी तीन सदियां पीछे।
ऐसा ही है,
नरेंद्र मोदी को खास पढ़ा लिखा आदमी नहीं है, लेकिन उसकी टीम इतनी कॉम्पिटेंट है कि आज उसने इंडिया को खड़ा कर दिया है, ठीक है। हजारों की तादाद में डैम बन रहे हैं, हमारे डैम ही नहीं बन रहे हैं। तो वो बेसिकली कंपैरिजन देते हुए हमें डिग्रेड करने की कोशिश।
भारत पाकिस्तान के मिलाप की बातें हो रही हैं, इसका फ़ायदा किसको होगा? भारत को पाकिस्तान से क्या फ़ायदा मिलना है? भिखारी मुल्क है, दो टक्के का मुल्क है। तो अजीज़ दोस्तों, एक्चुअल में पाकिस्तान में भी इस वक्त कोशिश हो रही है कि किसी तरह भारत से कुछ चीज़ें सेटल हो जाएं। देखें, पाकिस्तान की सबसे बड़ी इंडस्ट्री है टेररिज्म।
वो टेररिज्म की सबसे बड़ी मार्केट है पाकिस्तान की भारत, दूसरे नंबर पे अफ़गानिस्तान। अफ़गानिस्तान तो उल्टी गंगा बह पड़ बह रही है, क्योंकि अब टेररिज्म अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान में आ चुकी है और अफ़गानिस्तान में ये कुछ कर नहीं पा रहे, तालिबान ने इतना सख्त हाथ रखा है। अभी इन्होंने दो आदमी पकड़े हैं तालिबान ने जो आईएसआईएस के लिए दाइश खुरासान अफ़गानिस्तान में टेररिज्म के लिए पकड़े गए थे। और अफ़गान एम्बेसडर जो है और अफ़गान गवर्नर्स हैं, ये रात को निकल के चौकियाँ करते हैं। पाकिस्तान के अय्याश पॉलिटिशियंस और आर्मी के जनरलों की तरह नहीं है कि 25 गाड़ियों के काफिले में घूमेंगे फिरेंगे, दो दो पेग लगा के निकलेंगे, बातें कर लेंगे। ये अकेले रात को जाते हैं, चौकियों पे देखते हैं कि सब खैरियत है और तालिबान का एक एक फौजी इस वक्त पाकिस्तान की इन्फिल्ट्रेशन को रोक रहा है। इसी तरह भारत के भी एक एक फौजी ने पाकिस्तान की इन्फिल्ट्रेशन को रोका हुआ है और किसी तरह भी पाकिस्तान की इन्फिल्ट्रेशन हो नहीं रही। पाकिस्तान की कोशिश ये है, देखिए मल्टीपल पर्पसेस हैं पाकिस्तान के। एक तो ये कि टेररिज्म वापस शुरू हो सके, इन्फिल्ट्रेशन हो जाए, लोग आ जा सकें, उसके लिए थोड़ा नरमी हो जाए चीज़ों में तो वो वीज़ा शीज़ा ओपन हो जाएं, थोड़े आना जाना आसान हो जाए, तो उससे क्या होगा कि एक तो पाकिस्तान में जो सेलिब्रिटी तबका है, जैसे क्रिकेटर्स हैं, जैसे फ़नकार हैं, कलाकार जो हैं, और ये सब आना जाना शुरू होगा तो उससे क्या होगा कि आसानी हो जाएगी आवक जावक में इनका जो असल इन्फिल्ट्रेटर्स हैं उनके लिए। दूसरा हो सकता है कि इस तरह से चीज़ें नरम होने से ट्रेड शुरू हो जाए, तो ट्रेड शुरू हो जाएगी तो पाकिस्तान के तो वारे नहीं आ रहे, इसलिए कि हर चीज़ भारत में पाकिस्तान से सस्ती है और दुनिया के किसी भी मुल्क से मंगवाने से सस्ता भारत से मंगवाना है कि बगल में है, ठक ठक करके चीज़ें आना शुरू हो जाएंगी। आटा, चावल, मतलब जो जो चीज़ों की ज़रूरत है, सब्ज़ी है, फ्रूट है, दूसरी जो ज़रूरियतें, इसके अलावा फार्मास्यूटिकल की चीज़ें हैं। पाकिस्तान में दवाइयाँ बहुत महंगी हैं, भारत से दवाइयाँ सस्ते में आ जाएंगी। इसके अलावा रॉ मटेरियल मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज़ के लिए, तो पाकिस्तान चक्कर में है कि किसी तरह भारत से मामलात नरम हो जाएं तो हम आवक जावक करके एक तो अपनी ट्रेड को वापस इस्टेब्लिश करेंगे, दूसरा दुनिया में पाकिस्तान का जो एक खौफ का आलम है और ये सब चीज़ें हैं वो कम हो जाएंगी कि देखो पड़ोसियों से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, फलान ढुमकान।
और भारत को किसी तरह झांसे में लेना है। और लेकिन आपको पता है कि भारत ने वीज़ा कितना सख्त रखा हुआ है पाकिस्तानियों के लिए।
तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और यहाँ पर आपने देखा है पाकिस्तानी पब्लिक का रिएक्शन, जहाँ पर वैसे तो अक्सर पाकिस्तान के लोग तो कहते ही रहते हैं और कई ऐसे पाकिस्तानी हैं जो वो थोड़े बहुत पढ़े लिखे हैं, थोड़े बहुत अवेयरनेस रखते हैं, सोशल मीडिया को यूज़ करते होंगे और जिनको पता होगा ट्रेडिंग के बारे में, तो वो पाकिस्तानी तो अक्सर आपने भी वीडियो में देखे होंगे जो कहते रहते हैं कि ट्रेड होनी चाहिए, ट्रेड तो दुश्मन के साथ भी होनी चाहिए, लेकिन ट्रेड बंद भी पाकिस्तान ने की थी जज्बे के नाम पर। जज्बा बहुत है ना पाकिस्तानियों के अंदर, तो उसी जज्बे के कारण इमरान खान ने ट्रेड बंद कर दी थी और कहा क्या था कि भारत को सबक सिखाएंगे। भारत को तो कोई सबक सिखाया नहीं, लेकिन पाकिस्तानियों के बुरे हाल हो गए, क्योंकि बाघा बॉर्डर, वाघा बॉर्डर से जो सस्ती सब्जियां वगैरह पाकिस्तान में जा रही थी वो बंद हो गई। वही सब्जियां दुबई के थ्रू घूमकर पाकिस्तान में जाने लगी तो उनकी कीमतें दो से तीन गुना हो गई। तो ये सब हुआ और अभी तक यही चल रहा है। दवाओं की कीमतें काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई पाकिस्तान में। तो अब पाकिस्तानियों को धीरे धीरे लगने लगा है कि भारत के साथ ट्रेड होनी चाहिए। उनके नेताओं को भी लगने लगा है, क्योंकि हाल ही में जो पाकिस्तान के अंदर एक नई सरकार आई है, उनके जो नेता है, उस पार्टी से जुड़े हुए जो लोग हैं, उन्होंने कई सारे ऐसे बयान दिए हैं जिससे हमको ये लगता है कि वो चाहते हैं कि भारत के साथ रिश्ते सुधर जाए और कम से कम ट्रेड शुरू हो जाए। अगर ट्रेड शुरू होती है तो पाकिस्तानियों के जो नेता हैं उनको जो है ना थोड़ी राहत मिलेगी। बाकी आपको क्या लगता है आप कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।